करोना के बढ़ते मामलों के चलते परदेश सरकार ने हाल ही में कैबिनेट मीटिंग में किसी भी जगह 50 से अधिक लोगों के जमा होने पर पाबंदी लगा रखी है वहीं परशासन नियमों के अवहलना पर कारेवाही भी कर रहा है लेकिन कई जगहों पर परशासन खुद ही करोना नियमों को तोड़ रहा है जिससे ऐसा लगता है कि करोना रोकने के सरकारी नियम केवल आमात्मी के लिए बनाए गए हैं जबकि सरकारी कारेकरमों में करोना नियमों की खुल कर धजियां उड रही हैं। ऐसा ही एक मामला हिमाशल के जुआली के मिनी सची वाले में देखने को मिला है। यहाँ परशासन ने लाइसेंस की ट्रायल का कारेकरम रखा था। लेकिन यहाँ परशासन के सामरे सैक्डों लोगों की भीड एक साथ इकथी हो गई। इस भीड को हटाने के लिए परशासन को पुलिस बुलानी पड़ी। इस दोरान सोशल डिस्टेंसिंग की खुल कर धज्जियां ओड़ी और इस भीड में कई लोग बिना मास्क भी देखे गए। अगर इस भीड में कोई भी करोना पोजिटिव पाया गया तो संक्रमन कितने लोगों में फैल सकता है इसका अंदाजा लगाना मुश्किल हो जाएगा। लोगों का कहना है कि प्रशासर ने हर समाजी कारेक्रम में 50 से अधिक भीड एकत्रित पर पाबंदी लगा रखी है। तो SDM परीसर में आखिर 500 से अधिक लोगों की भीड कैसे एकत्रित हो गई और लाइसेंस बनाने वालों को एक साथ किसने बुलाया। जवारी से समध आता दौरा चोहान की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें। थान्यवारी राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटरप्राइब